नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं सभी लोग? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। चलिए आज फिर आपके लिए बॉलीवुड इंडस्ट्री की कुछ और दिलचस्प स्टोरीज लेकर आई हूँ। आई होप आपको पसंद आए। पाकिस्तान में बैन है बॉलीवुड की ये Blockbuster Movies. लिस्ट में गदर से लेकर टाइगर तक फिल्में हैं शामिल। नंबर वन की बात करें तो राजी। मेघना गुलजार के निर्देशन में बनी फिल्म राजी में आलिया भट्ट लीड रोल में नजर आई थी। फिल्म में एक भारतीय जासूस की कहानी दिखाई गई है जो पाकिस्तान शादी करके जाती है। इस फिल्म को वहां पर बैन कर दिया गया था। नंबर दो की बात करें तो पैडमैन। आर बाल्की के निर्देशन में फिल्म पैडमैन को पाकिस्तान में बैन कर दिया गया था। ऐसा बताया जाता है कि इस फिल्म को वहां की संस्कृति के खिलाफ माना गया, इसलिए इसे बैन कर दिया गया। वहीं नंबर तीन की बात करें तो रांझना। आनंद एल रॉय के निर्देशन में बनी फिल्म रांझना में मुस्लिम लड़की से हिंदू लड़के को वन साइडेड लव हो जाता है। मुस्लिम लड़की किसी दूसरे हिंदू लड़के से प्यार करती है। फिल्म में सोनम कपूर, धनुष और अभय देओल लीड रोल में नजर आए थे। ये फिल्म भी पाकिस्तान में बैन कर दी गई थी। नंबर चार की बात करें तो मुल्क। अभिनय सिन्हा के निर्देशन में बनी फिल्म मुल्क ऋषि कपूर, तापसी पन्नू और आशुतोष राणा लीड रोल में नजर आए थे। फिल्म में एक भारतीय मुस्लिम परिवार की कहानी को दिखाया गया है जिसका संबंध पाकिस्तान से होता है, इसलिए उसे काफ़ी परेशानी परेशान किया जाता है और इस फिल्म को इस वजह से पाकिस्तान में बैन कर दिया गया था। नंबर पाँच की बात करें तो नीरजा। फिल्म नीरजा एक रियल कहानी थी जो एयर होस्टेस नीरजा भनोत के बलिदान पर बनाई गई थी। फिल्म में सोनम कपूर ने नीरजा का रोल निभाया था। फिल्म में पाकिस्तान को गलत तरीके से दिखाने का आरोप उस देश ने लगाया और फिल्म को अपने देश में बैन कर दिया। वहीं नंबर छः की बात करें तो एक था टाइगर। कबीर खान के निर्देशन में बनी फिल्म एक था टाइगर में सलमान खान और कैटरीना कैफ लीड रोल में नजर आए थे। फिल्म में एक रॉ एजेंट की कहानी को दिखाया गया है जिसे आईएसआई ऑफिसर कैटरीना कैफ से प्यार हो जाता है। ये फिल्म पाकिस्तान में पूरी तरीके से बैन है। नंबर सात की बात करें तो गदर एक प्रेम कथा। अनिल शर्मा की फिल्म गदर एक प्रेम कथा में सनी देओल और अमीषा पटेल लीड रोल में नजर आए थे। फिल्म में बंटवारे के समय की कहानी को दिखाया गया। बाद में हिंदुस्तानी लड़के को पाकिस्तानी लड़की से प्यार हो जाता है। इस फिल्म को पाकिस्तान में बैन कर दिया गया था। वहीं नंबर आठ और आखिरी फिल्म की बात करें तो फैंटम। कबीर खान के निर्देशन में बनी फिल्म फैंटम में सैफ अली खान और कैटरीना कैफ लीड रोल में नजर आए थे। फिल्म में मुंबई अटैक की कहानी को दिखाया गया है जिनसे बदला लेने रॉ के लोग पाकिस्तान भेस बदल कर जाते हैं। इस फिल्म को पाकिस्तान में बैन कर दिया गया था। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.